नमस्कार आप देख रहे हैं खबर जगत जाल साज हुआ गिरफ़तार सिर्धार नगर जीर में पुलीस ने आज जाल साज गैंग के तीन अभियुक्तों को गिरफ़तार करने में सफलता पाई है यह तीनों अभियुक्त एक यूवक उसोने चांदी के गहने सस्ते दाम पर बीते सत्रा सेतंबर को शोहरत गर्थाने में मुहमबत तारीक ले अपने साथ हुई लाखों रुपए की जाल साजी के मामले को लेकर प्रात्मित्ता दर्च कराई थी आनन पानन में पुलीस ने टीम बना कर इन अभियुक्तों की घेरबंदी में लग गई और चारा आरोप शोहरत गर्थाने के रहने वाले हैं इस मामले को लेकर पुलीस अधिक्षक रामा भिलाश त्रिपाठी ने बताया कि जाल साजी के मामले में तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है इन्हों ने एक व्यक्ति को सस्ते दरपर सोने शानी के जेवरात उपलक्त कराने को ले है इनके पास से साथ लाक रुपए एक आरियकार एक बाई वचार मोबाइल फोन बरामत किया गया है इस तरह रहनी कारे के लिए पुलीस टीम को बीस हजार रुपए नगत से पुरिस्प्रित किया गया खबर जगत के लिए से धार्थ नगर सी बजरंगी प्रशाथ चौध प्रशाथ नगर से पुलीस टीम को बीस है इस प्राइब दिए गया है इसके साथ जालसाजी हुई है प्राइब पत्र के विश्यवस्त के हिसाब से थाना प्रभारी शौरत गर्थ प्रभारी यह सोजी को टीम गठित कर ततकाल उन्हें आदेशित किया गया मुल्जिम को ग गरिपतारी के लिए तीन मुल्जिम पकड़े गया उसमें से साथ लाग की बरामत की और टाटा आरियन गाड़ी एक मोटर साइकल जो घटना में प्रियुक्त होती है उसको भी बरामत किया गया और गिरिपतार करने वाले टीम को बीस हजार रुपए का इनाम भी दिया गया बादी के साथ सस्ते गहने उपलब्ध कराने के लिए इन जालसाजों ने बादी को बॉम्बे से यहां लाए और उससे जो है रुपएा चिटिंग किया